Hello everyone, welcome back to the channel कैसे हो आप सभी आशा करते हैं आप सभी लोग अच्या होंगे इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के साथ बहुत ही जादा important information शेयर करने वाली हूँ उससे पहले आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करके notification को उन कर देना है ये बिलकुल finally वो समय आचुका है जब पीशेर हो तक ने official notice जो है release कर दिये हैं मैं आप लोगों को सब कुछ इसी वीडियो में explain करने वाली हूँ student जैसे कि अभी counseling का समय आचुका है तो आप लोगों को counseling के लिए जो है prepare हो जाना चाहिए because counseling जो रहेगी वो काफे जादा long process यहाँ पर रहने वाली first round counseling होगा second round counseling रहेगा mop up round counseling रहेगा and along with that let's suppose अगर आप लोगों का first round counseling या फिर किसी भी round में admission हो जाता है तो उसके बाद भी आप लोगों को आप लोगे इमान के चल सकते हैं कभी भी rest नहीं मिलने वाला है लगातार आप लोगों को जो है चलते ही जाना पड़ेगा because यह काफो जादा long process भी रहती है and यहाँ पर आप लोगों का बहुत ही जादा involvement होना इसमें जरूरी होता है because अगर आप लोग किसी भी particular duration पे कम involve होगे तो आप लोग कोई ना कोई गलती कर बैठोगे जिस वज़े से आप लोगों का admission भी जो है यह हो सकता है कि आप लोगों को किसी भी reason की वज़े से admission cancel आप लोगों का हो चाहिए या फिर admission आप लोगों को ना मिले even तो आप लोगों के अच्छे मांग, इस वजह से इस प्रोसेस के डूरिंग, आप लोगों को maximum active रहना है more than आप लोग जितने active थे, entrance exam के समय पे, उससे भी जादे active रहना है because entrance exam तो जो था वो university को लेना था आप लोगों को सिर्फ वहाँ पे present होना था but counseling आप लोगों को अपनी, खुद ही करवानी है university उसमें आप लोगों का साथ नहीं देने वाली है वो लोग सर्फ information प्रोवाइड करेंगे करना आप लोगों का काम है तो इस वजह से आप लोगों को अभी इस particular duration पे आप लोगों का maximum active हो जलाचे सभी के सभी documents आप लोगों को ready कर लेने है जितने भी आप लोगों के original documents है and make sure करें कि आप लोगों ने documents उसी format में बनवा रखे हो जिस format में PGI ने define किया है अगर आप लोगों को format नहीं पता तो आप लोगों मुझसे पूच सकते हैं but make sure को सभी के सभी original documents बनवा लेना है and उसके साथ साथ आप लोगों को make sure करना है कि आप लोगों ने वो जो documents बनवाए हैं वो same format में होनी जी है जैसे कि यहाँ पर PGI और हो तक में आप लोगों के demand किया गया फिर आप लोगों से मांगे गया उसी format में होना चाहिए उसके साथ साथ जो भी processes रहेंगी जैसे कि आप लोगों को fees कैसे deposit करनी है most probably इस बार भी जो fees हो सकती है वो DD की fog में हो सकती है तो उसके लिए भी आप लोगों को जो है well prepared रहना है चाहिए जैसे आप लोगों की activity जो है maximum होने वाली है तो इसके लिए आप लोगों को पहले ही ready हो जाना चाहिए जैसे ही आप लोगों की counseling रहेगी like first round होगा उसमें आप लोगों को seat alert होंगी seat alert होने के बाद भी आप लोगों को अपना पूरा examination करवाना पड़ता है medical examination देना आप लोगों को fees वगरा भी देने पड़ती है आप लोगों को college में भी report करना पड़ता है जो भी respected college रहता है जो कि आप लोगों का alert किया गया है उस particular college में आप लोगों को जाना पड़ता है देन आप लोगों की classes start हो जाते हैं लब अभी जो लाइफ रहेगी एक new series या फिर new era आप लोग बोल सकते हैं आप लोगों की new start होने वाली है तो उसके लिए भी आप लोगों को पहले से well prepared रहना चाहिए because अभी जो conditions है वो यहाँ पर college में जाने के बाद सेम नहीं रहने वाली है आप लोगों की जो सभी के सभी conditions हैं वो यहाँ पर change हो जाएंगे इस वज़े से आप लोग पहले ही इस चीज़ के लिए prepare हो जाएं अगर आप लोग जो है जितने भी marks आप लोग acquire करते हैं doesn't matter पर जितने भी आप लोग acquire करते हैं कि अकोर्डिंग आप लोगों को college alert होगा 100% यह मैं आप लोगों को बता रहे विकास मैंने आप लोगों के वीडियो में दिखाया भी था कितने ज्यादा कम-कम marks पे भी college alert किये गए तो college तो alert होगा तो इस वज़े से अगर आप लोग चुक है admission लेने के लिए तो सभी के सभी preparation पहले ही कर ले हैना also मैं फिर से बताना चाहूँगी documents जो रहेंगे वो आप लोग जो है same format में बनवा ले तो चलो बात कर लेते हैं जो official notification जो है release कर देगे पीछे एर हो तक की साइड से तो counselling रहेगे उसमें हमें जादा delay नहीं देखने के लिए मिलेगा because counselling बहुत जादा जल्दी होने वाली है तो यहाँ पर finally जो है हटने वाले हैं जो कि यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं कि restriction जो थे यहाँ पर covid की वजह से थे वो हटने वाले हैं वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इन notice से पता लगता है because most of the university exams है वो अभी जैन में ही होने वाले हैं तो अगर जैन में exams होंगे मतलब जो रहेगा यह finally approval हो चुका है approval हो चुका है कि अभी जो है counseling भी conductor करवाई जाएगा आप लोग देख सकते हैं पहले मैंने आप लोगों को दिखाया था जो यूनिवरस्टी examination होने हैं बियसे फॉस्ट इयर के वो यहाँ पर पंदरा जैन से होने वाले हैं तो यहाँ पर अभी जो other exams के बार में बात करें ज नहीं रहने वाले है exams के लिए integration हो सकता है and of course जो है अगर exam के लिए हो सकता है तो counseling के लिए 100% होने वाला है चाहिए counseling online हो चाहिए counseling offline हो अभी बिल्कुल भी आप लोगों को wait नहीं करना है ऐसा ही same next एक new notice भी जो है release कर दिया गया by student यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर motive मिल लें वाला है कि that is अभी आप लोगों के पास बिल्कुल भी समय आप लोग ready है and उसके साथ साथ आप लोगों को make sure करना है कि जहां पे भी आप लोगों कांसलिंग से relevant जाए आप लोगों को जो रहेगा COVID guidance को ज़रूर फोलो करना है because आप लोग देख रहे होंगे जैसे कि यह हां पर COVID cases आ रहे हैं ओमिक्रोन cases आ रहे हैं भूती ज़्यादा per day जो है increase होते जा रहे हैं तो इन चीज़ों को आप लोगों को ध्यान रख लेना मिलेंगे कि next new update के साथ next information के साथ thank you